Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने जाए यहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में, सी मेंबर्स पार्ट वन रख दिया होगा, एक बार नहीं देखा है जाके जरूर देखेगा, ठीक है। और यस्टरडे को कुछ वीडियोस रखे थे, मंडे को हमारा one of the favourite stock crash होने वाला है, जाके एक बार देखिए, क्योंकि अगर आपके पास होगा तो मेरे भाई आप मिस कर जाओगे, ठीक है। जाके जरूर एक बार नाम देख लीजिएगा। और वैसे भी मैं बहुत ज़्यादा नाम हिट नहीं करता, ठीक है, हाइड नहीं करता, तो जाके आप चेक कर सकते हैं। और नया IPO आने वाला है, एक IPO यहाँ पे डिस्कस करेंगे, एक IPO this video में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब मैं बस देखो, एफआई की फिर से कंटिन्यूसली सेलिंग है। बहुत सारे बोले थे कि सर रीजन क्या है। देखो मैंने पार्ट वन में समझाया था, पार्ट टू में सिर्फ ऊपर से आपको समझाऊंगा कि बहुत सारे फैक्टर्स है। इन्फ्लेशन सबसे बड़ा फैक्टर है, सेकंड हो जाता है फेड रेट हाइक, ठीक है। फेड यहाँ पे बहुत बड़ी रेट हाइक करने वाला है बहुत ही जल्द, और इसी की वजह से यहाँ पे मार्केट फॉल करता हुआ दिखाई दिया है, बॉन्ड यील्ड बढ़ती हुई दिखाई दी है, रशिया यूक्रेन के बाद अभी भी थमी नहीं है। तो सभी फैक्टर्स मिला के एफ आई सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी नेगेटिव चीज हो जाती है। हालांकि मैं बस अगर आप यहाँ पे कंसिडर करने जाएं आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट, सर रिजल्ट कैसे है, सिर्फ वन आंसर मेरा भाई ऑल टाइम बेस्ट है, ठीक है। अगर पूछने जाए, अगर ऐसा ही रिजल्ट देता रहा यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक, तो मेरा भाई ये एचडीएफसी बैंक से भी जल्दी एक ब्रेकआउट कर लेगा, उससे बड़े टारगेट दे देगा, ठीक है। आईसीआईसीआई अगर देखने जाए तो यहाँ पे पच्चीस हजार करोड़ के यहाँ पे डेट सिक्योरिटीज से फंड राइजिंग करने वाला है, जो एक न्यूज पॉजिटिव है। तो क्वेश्चन आ जाता है कि सर मान लो कि मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक का स्टॉक है तो क्या लूं, और अगर मान लो नहीं है सर तो मैं क्या खरीद सकता हूं? देखो मेंबर्स, पहले एक बात समझो, ठीक है, banking stock mostly under perform होते हैं, भले यहाँ पे अच्छे खासे रिजल्ट क्यों ना दे, समझ पा रहे हो, अगर अच्छे खासे रिजल्ट देते तो भी अंडर परफॉर्म है। उसके बहुत सारे रीजन है। एक one of the best reason हो जाता है कि एफआई कभी भी बल्क में ज्यादा निवेश नहीं करते ऐसी बैंक्स में, ओके, क्योंकि कोई भी फ्रॉड आ जाता है ना, मान लो एबीसी फ्रॉड आ गया टेन थाउजेंड करोड़ या पच्चीस हजार करोड़ का, तो क्या करोगे, समझ पा रहे हो। तो मोस्टली आपको ध्यान में रखना चाहिए बड़े प्लेयर्स यहाँ पे बैंक्स में बहुत ज्यादा हैवीली इन्वेस्ट नहीं करते, स्टॉक को रॉकेट नहीं बनाते। तो मुझसे पूछे तो स्टॉक में एंट्री नहीं करनी चाहिए, अगर नीचे मिलता है तो एंट्री कर सकते हैं, बाकी अभी नहीं करनी चाहिए। अगर बात करनी चाहिए सर रिजल्ट की वजह से मोमेंटम कैसे गई, मेरे भाई थोड़ी मिड टू पॉजिटिव होगी, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एफआई की सेलिंग है इसकी वजह से, ठीक है। बाकी मुझसे पूछे तो कोई क्रैश वैश के सिनेरियो नहीं है, लेकिन यस बहुत ज़्यादा बड़ी मोमेंटम नहीं आनी चाहिए क्योंकि एफआई की सेलिंग है।
अब मेंबर्स सबसे बड़ा रीजन और एक हो जाता है जो फॉरेन प्लेयर सेलिंग कर है। देखो मेंबर्स ध्यान से सुनना, फॉरेन प्लेयर सेलिंग कर है उसका बड़ा रीजन है LIC का IPO. पता है क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट अब देखो अभी फिर से स्टेक डिक्रीज करी है, ठीक है। अब सभी, अब, अब सभी को पता है कि LIC IPO पहले आने वाला था ना, वो अस्सी हजार करोड़ का था अप्रोक्सीमेटली, जहां तक मुझे याद है। फिर सिक्सटी थाउजेंड करोड़, फिर फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ और अभी ट्वेंटी वन से तीस हजार करोड़। सोचो क्यों LIC का IPO यहाँ पे गवर्नमेंट जो स्टेक डाइल्यूट करने वाली है वो पांच परसेंट की जगह साढ़े तीन परसेंट क्यों करिए, खुद सोचो मेंबर्स, खुद सोचो, ठीक है। तो मान लो कि बाजार में कोई IPO आता है, ठीक है, तीस हजार करोड़ एक छोटी रकम तो है नहीं, ठीक है, ऊपर से एफआई सेलिंग कर है, समझ पा रहे हो, एफआई सेलिंग करे। देखो APRIL मंथ के अंदर सिर्फ बारह हजार करोड़ की सेलिंग की है। देखो APRIL तो खत्म होने वाला है, बारह हजार करोड़ की सेलिंग की है तो भी हम लोग पैनिक कर रहे हैं। निफ-, यहाँ पे निफ्टी देखो, समझ पा रहे हो, अगर APRIL मंथ में बारह हजार करोड़ की सेलिंग की है और मार्केट यहां से यहां आ चुका है तो LIC का IPO यहां पे तीस हजार करोड़ का है। मान लो कि एफआई का इन्वेस्टमेंट यहां पे चला गया LIC के IPO में, तो मेरे भाई क्या करोगे दूसरे स्टॉक में, ठन ठन गोपाल, समझ पा रहे हो, ठीक है। दूसरे स्टॉक से पैसे चले जाएंगे LIC के अंदर और इसके वजह से दूसरे स्टॉक क्रैश करेंगे। तो अगर आप देखोगे रैंडमली जो स्टॉक फॉल करे, आप I am sure आपको पता होगा पॉलीकैब जैसे स्टॉक कल रैंडमली फॉल कर गया था, कोई भी न्यूज नहीं थी। देखो मैं बस न्यूज कोई भी नहीं थी, ठीक है। बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर क्यों फॉल करेगा, देखो कोई न्यूज नहीं थी तो भी ये क्रैश हो गया सडनली, ठीक है। ऐसा आपको एक दिन पहले दिखा था चंबल फर्टिलाइजर में, I am sure आपको पता होगा, सडनली कोई भी न्यूज थी लेकिन ये स्टॉक क्रैश कर गया तो दस परसेंट लोअर सर्किट, ठीक है। अब मेरे भाई कहीं से तो पैसे निकलने होंगे ना, एफआई को कहीं से तो पैसे निकलने होंगे ना, ठीक है। तो इसी की वजह से यहाँ पे ये मार्केट में एक सडन फॉल कोई भी, अ, स्टॉक में आ जा रहा है, ठीक है। मैं नहीं बोलता कि क्यों आ रहा है, ठीक है, लेकिन कोई भी एक सडनली स्टॉक में फॉल आ जा रहा है और I am sure आप ये बात अब समझ चुके होंगे, ठीक है, क्लियर। अब देखो मेंबर्स, जैसे कि बताया कि यहाँ पे एफआई की सेलिंग बारह हजार साढ़े बारह हजार करोड़ है और APRIL मंथ में निफ्टी ऊपर की काफी नीचे आता हुआ दिखाई दिया है। आप देखोगे APRIL मंथ यहां से स्टार्ट हुआ था अठारह हजार पे और अभी निफ्टी सत्रह हजार पे है। अब देखो मेंबर्स, एक बात समझना, अब बहुत बड़ा नेक्स्ट वीक में धमाका हो सकता है। धमाका किस वजह से? अर्निंग की वजह से। 160 प्लस कंपनीज की अर्निंग के रिजल्ट नेक्स्ट वीक में आ सकते हैं, जिसमें Bajaj Finance है, H D F C A M C, Axis bank, फिर K P I T, Yes Bank, बहुत सारे लोगों का हॉट फेवरेट, SBI card जो हमारा हॉट फेवरेट है, एच एफ सी एल और इंडिया मार्ट इंटरमेश जैसी कंपनीज के नेक्स्ट वीक में रिजल्ट आ सकते हैं।
कुछ भी हुआ, मार्जिन नैरो हुआ, मार्जिन में प्रेशर आया मेरे भाई, सभी स्टॉक क्रैश होने वाले हैं, ये समझ लो। और मुझसे पूछे तो 80% के चांसेस है मार्जिन में एक पैनिक आ सकता है, ठीक है। ऑफकोर्स बैंकिंग स्टॉक को छोड़ के, आ, मैं यस बैंक को छोड़ के की बात कर रहा हूँ, ठीक है, बैंकिंग स्टॉक को छोड़ के शायद मार, मार्जिन में प्रेशर आ सकता है। तो आपको अभी फोकस करना चाहिए शॉर्ट टर्म में, ये सभी स्टॉक में आपको एंट्री नहीं करनी चाहिए। अगर आप प्रॉफिट में है, कॉस्ट टू कॉस्ट है, इन सभी स्टॉक के अंदर वीडियो पॉज कीजिए, आपका पोर्टफोलियो चेक कीजिए। अगर कोई स्टॉक है शॉर्ट टर्म में और अगर कॉस्ट टू कॉस्ट है, थोड़ा प्रॉफिट है, तो मेरे भाई एग्जिट कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी लॉन्ग टर्म में तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगली बात हो जाती है मेंबर्स रशिया यूक्रेन की बात। अब दोस्तों ध्यान से सुनना, आज लेटेस्ट न्यूज ये आई है कि यहाँ पे जो ज़ेलेंस्की है, रश, यूक्रेन का प्रेसिडेंट, ठीक है, वो फिर से बातचीत करने वाला है रशिया के साथ। अगर चलो खुदा ना खास्ता कुछ हुआ, शॉर्ट आउट हो गया रशिया यूक्रेन की वार, तो मेरे भाई मार्केट 1000 पॉइंट की रैली कर सकता है अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पे इन्फ्लेशन जो होगा वो सभी कनेक्टेड होता है, तो थोड़ा बहुत मे बी इन्फ्लेशन कंट्रोल में शायद आ सकता है इसकी वजह से। ओके, तो पॉइंट फोकस करना। तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। अब फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं। सर IRCTC में क्या करना चाहिए, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन थे, ठीक है। देखो मेंबर्स, शॉर्ट टर्म में मैंने बहुत बार चिल्ला चिल्ला के बोला है कि शॉर्ट टर्म में IRCTC sideways to down trend है, ये 600 तक आएगा, कितना 600 तक आएगा। जब ये स्टॉक यहाँ पे था, स्प्लिट हुआ था 850 पे था, स्लो एंड स्टेडीली 750 पे आ चुका है, ठीक है। कुछ भी हुआ मेरे भाई वन शॉट में ये गिर जाएगा। शॉर्ट टर्म में कोई व्यू नहीं है, साइडवेज टू डाउन ट्रेंड है, मान लो पुल बैक भी करता है तो एग्जिट करने का सोचना। जी एंटरटेनमेंट का स्टॉक देखो मैं बस जी एंटरटेनमेंट अगर मुझसे पूछे तो ये एक फेयर वैल्यू कंसिडर है, ठीक है। अगर आपके पास है स्टॉक तो अभी बेचना नहीं चाहिए। अगर स्टॉक ऊपर चला जाता है 325, 350, ठीक है, तो वहां पे आप स्टॉक में एग्जिट कर सकते हैं शॉर्ट टर्म ऑफ कोर्स। अभी मेरी सबसे आपको पैनिक नहीं करना चाहिए, अच्छे खासे सपोर्ट पे है, स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं 250 रख सकते हैं, ठीक है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी पैनिक नहीं करना चाहिए। दीपक नाइट्रेट मेंबर्स अब ध्यान से सुनना, बहुत सारे लोगों का one of the hot favourite मेरा भी पहले ही बताया था कि स्टॉक में प्रॉफिट बुक कर लेना, ठीक है। अभी ये 2200 पे है, अभी मुझसे पूछे मेरे भाई प्रॉफिट बुक कर लेना, एग्जिट कर लेना, स्टॉक में मान लो डिब्बी पाया तो मेरे भाई अटक जाओगे, ठीक है। बेस्ट लेवल है 1700 का और सेकंड बेस्ट है 1200 का। ये दो लेवल पे अगर आपको मिलता है स्टॉक को तो बिना सोचे ऐड कर सकते हैं आप ये स्टॉक को, ठीक है। लेकिन अभी के लिए स्टॉक में वीकनेस है और शायद एक फॉल भी आ सकता है।
क्लियर? आखिरी हो जाता है सेल का सर सेल के स्टॉक में क्या करना चाहिए? राकेश झुनझुनवाला भी एग्जिट कर चुके हैं। देखो मैंने यहाँ पे किसी व्यूअर्स को बोला था कि भाई भाई स्टॉक में मोमेंटम आई है, स्टॉक 120 तक जा सकता है, लेकिन गया मैक्स टू मैक्स 112, 12% की रैली फ्रॉम द बॉटम, जहां से मेरे को क्वेरी आई थी। उसके बाद यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला की न्यूज आ गई और स्टॉक फॉल कर गया। अभी सी अभी पैनिक नहीं करना है, स्टॉक के रिजल्ट का वेट कर लो। रिजल्ट के बाद अगर कुछ पॉजिटिव आते हैं तो स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है। बाकी अभी मेरे भाई वेट एंड वॉच कर सकते हैं और कॉस्ट पे एग्जिट कर सकते हैं सेल स्टॉक के अंदर, ठीक है। तो मैंने मोस्ट ऑफ द क्वेरी आपको शॉर्ट आउट कर दी है। अगर RAINBOW HOSPITAL के बारे में पूछे तो मेरे भाई मैंने अभी स्टडी बहुत ज़्यादा नहीं की है, लेकिन शायद आपको ये स्टॉक भी, ये IPO भी अवॉइड कर लेना चाहिए, ठीक है। और मेरे भाई फ्यूचर ग्रुप में भी कुछ न्यूज़ सुनी है कि यहाँ पे डील कैंसिल हो चुकी है। मेरे भाई ये मतलब बोलते हैं ना कि पागल हो चुके हैं सभी लोग, ठीक है। रिलायंस पहले यहाँ पे डील के लिए पागल हो रहा था, अभी डील खुद कैंसिल हो चुकी है, पता नहीं क्या होगा। तो एक बात समझ लेना, अगर कोई पूछे कि सर फ्यूचर ग्रुप में क्या करना चाहिए, तो पहले तो डील हुई थी तो स्टॉक क्रैश हुआ था, अब सोचो कि डील कैंसिल हो चुकी है, ठीक है, डील अभी कैंसिल हो चुकी है, तो मे बी शायद एक पुल बैक आए। तो अगर आप मेरी राय लेना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट ट्वेल्व थर्टी का वेट करो। अगर ट्वेल्व थर्टी में स्टॉक लोअर लेवल पे ट्रेड करता है, ठीक है, या सर्किट लगाता है या लोअर लेवल पे, आप ए एम ऑर्डर लगा सकते हैं या तो एग्जिट कर सकते हैं अगर लोअर सर्किट नहीं होती है। अगर लोअर लेवल के ट्रेड करता है तो की बात है, ठीक है, या तो आप एग्जिट करके साढ़े बारह बजे तक वेट कर लो। एग्जिट करने के बाद अगर मान लो पुल बैक करता है तो शायद आप फिर से एंट्री कर सकते हैं जितनी आपने इन्वेस्ट की थी, ठीक है। तो मे बी एक चमत्कार हो जाए कि फ्यूचर ग्रुप की डील पहले हुई थी तो स्टॉक क्रैश हुआ था, अभी डील कैंसिल हुई तो मे बी स्टॉक ऊपर जा सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर अमेजोन कुछ इन्वेस्ट कर लेता है तो शायद रिकवर हो सकते हैं उसकी वजह से, ठीक है। तो ये सभी क्वेरी मैंने मेंबर्स मोस्टली शॉर्ट आउट कर दी है। अगर टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़िएगा, और अभी लेटेस्ट वीडियोस नहीं देखिए एक बार जाके जरूर चेक कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।